नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS and MPPSC with kk। आज है 27 अक्टूबर 2020 और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज का मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS। दोस्तों, जैसा कि सभी को मालूम है, हम लोग डेली बेसिस पर ला डिस्कस करते हैं मध्य प्रदेश का दैनिक CURRENT AFFAIRS। और आज के इस CURRENT AFFAIRS में हम लोग डिस्कस करेंगे एक बने नेक बने संकल्प किससे संबंधित है। साथ ही साथ गुजराती समाज के एक संग्रहालय का भी उद्घाटन किया गया है मध्य प्रदेश में, तो यह किसके द्वारा किया गया है, और भी अन्य विभिन्न प्रकार के CURRENT AFFAIRS जो विगत दिनों में हुए उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का 27 अक्टूबर का मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS। जो लोग पहली बार मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं, मैं उन्हें बताना चाहूँगा कि हम लोग डेली बेसिस पर लेकर आते हैं मध्य प्रदेश का दैनिक CURRENT AFFAIRS। और अगर आप पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब, आपका एक शेयर हमारे लिए मोटिवेशन बढ़ाने का कार्य करता है। और if you want a PDF of this lecture, अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं इस लेक्चर की या किसी अन्य लेक्चर की, तो link below description, you can go and join our Telegram channel. तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का CURRENT AFFAIRS। एक और महत्वपूर्ण सूचना आप लोगों को देना चाहूँगा, जो लोग भी मध्य प्रदेश mppsc की तैयारी कर रहे हैं, मैं उनसे कहना चाहूँगा कि अब आप लोगों की वीडियो कोशिश करूँगा कि डेली बेसिस पर आपको मध्य प्रदेश से संबंधित वीडियो प्राप्त हो सके, और इस ओर हम लोग प्रयास कर रहे हैं और जल्द ही वीडियो अपलोड होना शुरू हो जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का CURRENT AFFAIRS। हमारा पहला क्वेश्चन है, एक बने नेक बने का संकल्प किससे संबंधित है? यह संकल्प लिया गया है एक बने नेक बने का ले संकल्प किससे संबंधित है ये संकल्प? तो आपका ऑप्शन नंबर 1 है कोरोना से संबंधित है, खुले में शौच से संबंधित है, शिक्षा से संबंधित है, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है आपका कोरोना से। जी हाँ, कोविड नाइन्टीन से यह संबंधित है। एक बने नेक बने का संकल्प किससे संबंधित है? कोविड नाइन्टीन से संबंधित है। यहीं पर मैं आपको कोविड नाइन्टीन से, जैसा कि सभी को मालूम हो, हम लोग केवल और केवल आपको CURRENT AFFAIRS बताते नहीं बल्कि आपको रिवाइज भी कराते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं कोरोना से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा किल कोरोना वायरस अभियान काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी समय से हमने इसे डिस्कस नहीं किया। इसकी शुरुआत कब से हुई थी? 1 जुलाई से इसकी शुरुआत हुई थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और किल कोरोना वायरस अभियान 2 की शुरुआत कब से हुई थी? 1 अगस्त से इसकी शुरुआत हुई थी। दो फेज में यह चलाया गया था। सेकंड इंपॉर्टेंट है कोरोना से संबंधित रोको टोको अभियान, काफी इंपॉर्टेंट है ये। रोको टोको अभियान किससे संबंधित था? यह भी कोरोना से संबंधित था। सार्वजनिक स्थल पर ऐसे लोग जो बिना मास्क के घूम रहे हैं उन्हें मास्क उपलब्ध कराया जाएगा और उनका जुर्माना भी लगेगा। और उन्हें मास्क कौन उपलब्ध कराएगा? मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के विभिन्न प्रकार के जो भी कर्मचारी गण है वह मास्क उपलब्ध कराएंगे। कौन से मास्क उपलब्ध कराएंगे? जो कि जीवन ज्योति योजना के अंतर्गत महिला स्व सहायता समूह द्वारा मास्क निर्माण किए गए थे, उन्हें महिला स्व सहायता समूहों को मास्क निर्माण का कार्य सौंपा गया था, तो उनके द्वारा निर्मित मास्क यहाँ पर उपलब्ध कराए जाएंगे। तो किसके द्वारा? महिलाओं द्वारा निर्मित मास्क उपलब्ध कराए जाएंगे। किस योजना के अंतर्गत?
रोको टोको योजना और जीवन ज्योति योजना के अंतर्गत महिला स्व सहायता समूहों को मास्क निर्माण की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। तो यहाँ पर हमने कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट कोरोना से संबंधित देखे। सेकंड इंपॉर्टेंट फैक्ट यह है कि हर जिले में, जी हाँ, हर जिले में एक फीवर क्लिनिक का उद्घाटन किया जाएगा और यह फीवर क्लिनिक लगभग अभी अभी की तादाद में लगभग 30 से 35 फीवर क्लिनिक तैयार भी हो चुके हैं जिलों में। और साथ ही साथ एक स्पेशल मोबाइल वैन तैयार की जाएगी जो कि कोविड नाइन्टीन से संबंधित जांच प्रक्रिया पूरी करेगी दूर दराज के इलाकों में, क्योंकि अभी भी दूर दराज के इलाकों में स्वास्थ्य संबंधी सेवाओं की उपलब्धता कम है और वहाँ पर ऐसे क्षेत्रों में जो कि आदिवासी क्षेत्र हैं, दूर दराज के जंगली एरिया में बसे हुए गांव क्षेत्र हैं, वहाँ पर इस तरीके की एम्बुलेंस की मदद से कोरोना की जांच की जा सकेगी, जिससे कि इसके फैलने पर रोक लगाई जा सके। और यहाँ पर हमने देखा एक बने नेक बने संकल्प किससे संबंधित है, कोरोना से संबंधित। तो चलिए आइए देखते हैं हमारा क्वेश्चन, इसी को समझते हैं। कोविड नाइन्टीन को हराने और एक बने नेक बने का संकल्प किसके द्वारा दिला गया? जैसा कि हमने देखा एक बने नेक बने संकल्प किससे संबंधित है, कोविड नाइन्टीन से। परंतु यह संकल्प की शपथ किसके द्वारा दिलाई गई, मध्य प्रदेश में शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो आपका ऑप्शन नंबर एक है राज्यपाल महोदय, ऑप्शन नंबर दो है माननीय मुख्यमंत्री जी, ऑप्शन नंबर तीन है मुख्य सचिव मध्य प्रदेश शासन और ऑप्शन नंबर चार है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है आपका माननीय राज्यपाल महोदय आनंदीबेन पटेल द्वारा इसका उद्घाटन किया गया और संकल्प भी इन्हीं के द्वारा दिलाया गया। जैसा कि सभी को मालूम होना चाहिए यह यूपी और एमपी दोनों की राज्यपाल हैं और इनके द्वारा काफ़ी अभी मध्य प्रदेश की विजिट पर हैं। ये कब से आई हैं? यह आई थी 19 अक्टूबर को मध्य प्रदेश की विजिट पर। सेकंड ऑप्शन माननीय मुख्यमंत्री जी, जैसा कि सभी को मालूम है शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। साथ ही साथ यह इनके पास कुछ मंत्रालय हैं जैसे कि जनसंपर्क मंत्रालय, साथ ही साथ नर्मदा विकास मंत्रालय भी इन्हीं के पास है और, और अन्य ऐसे मंत्रालय जो किसी मंत्री को आवंटित नहीं किए गए हैं। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश के नेता प्रतिपक्ष कौन है, माननीय कमलनाथ, और मध्य प्रदेश के प्रोटेम स्पीकर कौन है, रामेश्वर शर्मा है। और यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद दिलाना चाहूँगा कि अभी एक विधायक ने इस्तीफा दिया है, जैसा कि सभी को मालूम हो किस विधानसभा क्षेत्र से थे, वह थे दमोह विधानसभा क्षेत्र से थे। तो अभी तो आप लोगों को काफ़ी स्टूडेंट्स के क्वेश्चन आ रहे थे कि सर उनका इलेक्शन क्या अब मध्य प्रदेश में 28 विधानसभा की जगह 29 विधानसभाओं में इलेक्शन होगा? नहीं दोस्तों, मध्य प्रदेश में अभी प्रायोजित जो कार्यक्रम है उसके अनुसार 28 विधानसभाओं पर भी चुनाव होगा। यह चुनाव आयोग के ऊपर डिपेंड करता है कि वह साथ में इनका चुनाव कराना चाहता है या बाद में। तो यह जैसे ही न्यूज आएगी उसके बाद मैं आपको जरूर बताऊंगा। तो चलिए देखते हैं मुख्य सचिव कौन है मध्य प्रदेश के। मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव इकबाल सिंह वैश्य हैं, कई बार मैं आप लोगों को बता चुका हूं। तो चलिए आइए देखते हैं। हाँ, मुख्य सचिव से संबंधित एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि जो मध्य प्रदेश चुनाव आयोग की एक समिति गठित की गई थी जो कि विभिन्न प्रकार की जो सूचना है उनको चुनाव आयोग तक पहुंचाया जाएगा, तो उसके अध्यक्ष कौन है, माननीय मुख्य सचिव भी हैं। मैंने लास्ट CURRENT AFFAIRS में आप लोगों से डिस्कस किया था। चलिए आइए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके द्वारा गुजराती समाज कार्यालय का उद्घाटन किया गया? काफी इंपॉर्टेंट यह क्वेश्चन है। गुजराती समाज का यह प्रथम कार्यालय मध्य प्रदेश में ओपन किया गया है। तो देखते हैं, ऑप्शन नंबर एक है माननीय मुख्यमंत्री जी, राज्यपाल महोदय, गृह मंत्री जी, और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है आपका माननीय राज्यपाल महोदय आनंदीबेन पटेल। और जैसा कि सभी को मालूम होना चाहिए यह गुजरात से ही बिलोंग करती हैं और मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के पूर्व यह कौन थी? यह गुजरात की मुख्यमंत्री भी रही हैं। किसके बाद यह गुजरात की मुख्यमंत्री बनी थी? माननीय नरेंद्र मोदी द्वारा जैसे ही पीएम मध्य भारत के प्राइम मिनिस्टर की शपथ ली थी उसके बाद उन्हीं ने गुजरात के सीएम की सीट संभाली थी। तो चलिए आइए देखते हैं हमारा पूरा क्या है पूरी न्यूज। कोविड नाइन्टीन को हराने और एक बने नेक बने का संकल्प किसके द्वारा दिलाया गया था? माननीय पटेल के द्वारा, जैसा कि हमने देखा हमारे राज्यपाल द्वारा। साथ ही साथ उन्होंने क्या किया, दुर्गा अष्टमी पूजन आरती में शामिल हुई। श्री पटेल द्वारा, राज्यपाल द्वारा गुजराती समाज कार्यालय का उद्घाटन किया गया। कार्यक्रम में गुजराती समाज के अध्यक्ष श्री संजय पटेल ने राज्यपाल का स्वागत किया और समाज को राजभवन में गरबे में आमंत्रित करने के लिए आभार ज्ञापित किया। तो यह सब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे संबंधित। चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मध्य प्रदेश में कब मनाया जाएगा राष्ट्रीय एकता दिवस? काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय एकता दिवस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो देखते हैं। ऑप्शन नंबर एक इकतीस अक्टूबर 2020, ऑप्शन नंबर दो एक नवंबर 2020, ऑप्शन नंबर थ्री इक्कीस अक्टूबर 2020 और ऑप्शन नंबर फोर तीस मई 2021। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों इकतीस अक्टूबर 2020 को मनाया जाएगा मध्य प्रदेश ही नहीं बल्कि भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस। और यह एकता दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो चलिए हम देखते हैं। इकतीस अक्टूबर को मनाया जाएगा राष्ट्रीय एकता दिवस सरदार वल्लभ भाई पटेल की जन्मतिथि पर। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जन्मतिथि के उपलक्ष्य में मनाया जाता है ये राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाएगा। सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी आदेश के तहत 31 अक्टूबर राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय एकता की शपथ दिलाई जाएगी। एकता, अखंडता, सुरक्षा की भावना मजबूत प्रदान करने के लिए राज्य पुलिस एवं अन्य वर्दीधारी बलों एवं अन्य एजेंसियों द्वारा इकतीस अक्टूबर को शाम मार्च पास्ट का आयोजन किया जाएगा। जैसा कि सभी को मालूम होना चाहिए, इन जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हैं, भारत के आपके प्रथम उप प्रधानमंत्री, साथ ही साथ प्रथम गृह मंत्री थे। और भारत की जो यूनिटी थी, क्योंकि आपको मालूम हो रियासतों के रूप में भारत प्राप्त हुआ था, अंग्रेजों ने रियासतों की स्वाभाविक पर यह निर्भर किया था कि उन्हें कहाँ पर शामिल होना है, और उनको एक करके आज भारत का जो स्वरूप है उसमें सबसे बड़ा योगदान माननीय हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का, और उसी लिए उनके उपलक्ष्य में मनाया जाता है राष्ट्रीय एकता दिवस। सरदार वल्लभ भाई पटेल से इंपॉर्टेंट फैक्ट कुछ आपको बताना चाहूँगा कि नर्मदा नदी पर जो सबसे ऊंची मूर्ति बनाई गई है वह सरदार वल्लभ भाई पटेल की ही मूर्ति है और यह गुजरात में है। और सरदार सरोवर बांध भी है जो कि काफ़ी चर्चा का विषय रहा है। इसकी जो उद्घाटन है, सरदार सरोवर बांध की जो नींव है वह किसके द्वारा रखी गई थी? तो यह नींव रखी गई थी आपकी स्वर्गीय पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा, जो कि हमारे भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी थे, उनके द्वारा इसकी नींव रखी गई थी और 2017 में माननीय नरेंद्र मोदी जी द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इससे संबंधित फैक्ट था। चलिए आइए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। अवकाश के दिनों में भी बिजली भुगतान केंद्र खुले रहेंगे, किस राज्य की सरकार ने दिया आदेश? अब अवकाश के दिनों में भी बिजली केंद्र खुले रहेंगे, अर्थात आप बिजली का भुगतान अवकाश के दिनों में भी इन केंद्रों पर जाकर कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों मध्य प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा यह आदेश दिया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट यह आदेश है और इस आदेश के अंतर्गत अब अवकाश के दिनों में भी बिजली भुगतान होता रहेगा और बिजली भुगतान केंद्र खुले रहेंगे। यहाँ बिजली से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बताना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश का आपका सबसे अधिक जो पवन ऊर्जा संयंत्र हैं बिजली से संबंधित हैं वह कहाँ पर है? तो वह है आपके रतलाम में। और मध्य प्रदेश के सबसे अधिक पवन चक्कियाँ कहाँ पर हैं? वह है आपकी इंदौर में। तो दोनों चीज़ें आपको अच्छे से याद रखना है। पवन संयंत्र कहाँ पर है? रतलाम में है। और सबसे अधिक पवन चक्कियाँ कहाँ पर हैं? इंदौर में है। और मध्य प्रदेश का प्रथम जो दूरदर्शन केंद्र था वह कहाँ पर था? सौर ऊर्जा से संचालित, वह भी इंदौर का ही केंद्र था। सेकंड इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश का प्रथम आपका जो हवाई अड्डा है वो पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा से संचालित हवाई अड्डा वह भी कहाँ पर है? वह भी आपका इंदौर का देवी अहिल्याबाई हवाई अड्डा, जो कि पूर्णतः किससे संचालित होगा? सौर ऊर्जा से। सेकंड इंपॉर्टेंट है दूध का केंद्र कौन सा है जो पूर्ण रूप से पाश्चुरीकृत और जो भी अन्य कार्य करता है जो कि इसी के द्वारा करता है, कहाँ पर है? सांची दूध केंद्र है, कहाँ पर है? यह भोपाल में है। यह भी पूर्णतः आपका इसी ऊर्जा पर संचालित होता है, सौर ऊर्जा पर संचालित होता है। चलिए आइए देखते हैं सांची के स्तूप की खोज किसके द्वारा की गई थी। आपको इसका जवाब देना है, जरूर आप लोग इसका आंसर दें। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much watching this.